Hello my dears, how are you? I hope you feeling so very good. So स्वागत है आपका आपके चैनल BIOLOGY FACTS में। आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ part second of first chapter. So ये जो ट्वेल्थ के बच्चों के लिए मैं फर्स्ट चैप्टर मैंने शुरू किया था उसका पार्ट सेकंड लेकर आया हूँ। सो फर्स्ट पार्ट में हमने बहुत सी चीज़ें कर ली थी, बहुत सी चीज़ें समझ ली थी। सो फर्स्ट पार्ट में हमने जो भी चीज़ की थी मैं आपको एक बार वो रिवाइज करवा दूंगा, उसके बाद ही मैं आपका सेकंड जो पार्ट है मैं शुरू करूंगा, ठीक है। सो, सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हमने पिछली क्लास में कौन कौन सी चीज़ें कर ली थी। सो, देखो, सबसे पहले तो मैंने पिछली क्लास में सिर्फ चैप्टर शुरू करवाया था। अगर आप पिछली क्लास को देखकर आए हो तो अच्छी बात है, अगर नहीं देखकर आए हो तो कोई बात नहीं, मैं एक बार आपको रिवाइज करवा देता हूँ, ठीक है। सो सिंपली अगर मैं पिछली बार की बात करूँ, मैंने सबसे पहले तो फर्स्ट चैप्टर शुरू करवाया था, उसमें मैंने सिर्फ दो चीज़ें बताई थी कि हमारा जो ये चैप्टर है दो चीज़ में डिवाइड है। एक तो है जी हमारा लाइफ स्पेन, एक है हमारा REPRODUCTION. सो लाइफ स्पेन हमने किया था, लाइफ स्पेन में बहुत सी चीज़ें की थी, बहुत सी चीज़ों में से कौन कौन सी चीज़ें की थी हमने देखा था कि किसी भी स्पीशीज़ का मैक्सिमम लाइफ स्पेन को, को कितना होता है, है ना। बहुत सी स्पीशीज़ है लाइक पैरेट, एलिफेंट, ये सारी जो स्पीशीज़ हैं उनका लाइफ स्पेन एक मैक्सिमम लाइफ स्पेन होता है। और एन सी ई आर टी का एक बॉक्स है, वो चीज़ देखी थी। और एन सी ई आर टी के बॉक्स में बहुत सी स्पीशीज़ थी, बट हमने उसमें से मेन मेन चीज़ें मैंने आपको बताई थी कि जो कि एग्जाम्स में, बोर्ड एग्जाम एग्जाम्स में, नीट में पूछी जा सकती हैं, ठीक है। इसके अलावा हमने एक और नाम किया था पंचनन महेश्वरी, ये तो मैं भूल ही गया था। पंचनन महेश्वरी जो कि बॉटनिस्ट थे, उन्होंने एक प्लांट्स की एम्ब्रियो में एम्ब्रियो की स्टडी की थी, तो वो भी नीट में आ सकता है, but not important for boards, okay my dear. और उसके अलावा हमने क्या किया था, average life span, maximum life span and life expectancy. So इन तीनों टर्मों को एक्सप्लेन किया था। अगर आप इसको और ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन, मैं तो देखो अब सारी वीडियो तो मैं दोबारा नहीं बना सकता, ठीक है ना। अगर आपको फिर भी इससे ये अगर संतुष्टि ना मिले तो आप मेरा फर्स्ट पार्ट देख सकते हैं, ठीक है। सो my dear, उसके अलावा हमने नेक्स्ट क्या किया था, हमने वो बॉक्स करने के बाद, एन सी ई आर टी के बॉक्स को करने के बाद हमने REPRODUCTION को शुरू किया था। REPRODUCTION में हमने बहुत सी चीज़ें की थी। REPRODUCTION में हमने ASEXUAL REPRODUCTION और सेक्सुअल REPRODUCTION को आ, सबसे पहले तो हमने सिंपल इनकी टाइप्स को समझा था। बट उसके अलावा जो ASEXUAL REPRODUCTION है, ASEXUAL REPRODUCTION को हमने नेक्स्ट वेरीफाई किया था, अच्छे से एक्सप्लेन किया था, जो कि हमने बताया था कि सेक्सुअल REPRODUCTION में गैमेट फ्यूज होते हैं बट असेक्सुअल में गैमेट फ्यूज नहीं होते हैं। सो ASEXUAL REPRODUCTION को हमने एक्सप्लेन किया था, उसमें हमने budding, binary fission, fragmentation, vegetative propagation and sporulation, ये जो हमारी पांच टाइप थी उनमें से हमने सिर्फ और सिर्फ दो टाइप्स कर ली थी, that it's हमारी बाइनरी फिजन और बडिंग, ठीक है। सो बाइनरी फिजन और बडिंग तो ये हमने की ही थी, और इसके अलावा हमने ASEXUAL REPRODUCTION में एक प्रोसेस है पार्थिनोजेनेसिस, और हमने ये भी कहा था कि जो पार्थिनोकार्पी और पार्थिनोजेनेसिस, बहुत से बच्चे इन दोनों टर्मों में कंफ्यूज हो जाते हैं, बट आपने कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि आप BIOLOGY FACTS के साथ जुड़े हैं, ठीक है। सो आप इस टर्म को समझो कि पार्थिनोजेनेसिस ये जो होती है जेनेसिस है, ये जेनेसिस मीन्स ये बीज से रिलेटेड है। पार्थेनोजेनेसिस ये जो प्रोसेस है ये हनी बीज से रिलेटेड है, बट जो पार्थेनोकार्पी है वो फ्रूट के रिलेटेड है और वो सेकंड चैप्टर में आएगा, ठीक है, इसलिए उसको साइड में रखो। हमने सिर्फ पार्थेनोजेनेसिस की थी पिछली क्लास में, ठीक है। हमने हनी बी का पूरा प्रोसेस समझा था, उसमें जो वर्कर और क्वीन और ड्रोन, इन तीनों का क्या क्या फंक्शन होता है, कैसे रिप्रोडक्शन करते हैं, इसमें ASEXUAL REPRODUCTION कहाँ पर होती है और उसकी टाइप्स वगैरह हमने सारा कुछ समझ लिया था। उसके अलावा हमने बर्डिंग और बाइनरी फिजन को समझा था, बाइनरी फिजन हमने पिछली क्लास में कर लिया था, ठीक है। और उसके बाद था हमारा बर्डिंग। सो बर्डिंग को मैं एक बार फिर से आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। सो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि इस वीडियो में तो देखो मैंने पिछली क्लास का रिवाइज करवा दिया, बट मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको ऐसे सारा फिर से ऐसे रिवाइज भी नहीं करवा सकता, क्योंकि क्योंकि देखो my dear बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा ना, पिछली क्लास का भी लेकर चलूँ और इस क्लास का भी। सो प्लीज़ एक बार आप हो सके तो उसे टू एक्स की स्पीड पर देख कर आएँ, ठीक है। अदरवाइज थोड़ा थोड़ा मैं आपको रिवाइज करवाता जाऊँगा, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैं आपको दो से तीन वीडियो में आपका एक चैप्टर कंप्लीट करवा ही दूंगा। और इसके बाहर से भाई बोर्ड तो नहीं आ सकते, नीट भी आ सकता है बट बोर्ड नहीं आ सकते। बोर्ड के लिए मैं आपको क्वेश्चंस भी बहुत अच्छे से रिवाइज करवा दूंगा, सो प्लीज आप जुड़े रहें। सो, अब मैं नेक्स्ट आपसे बात करता हूँ, हमारा चैप्टर है BIOLOGY FACTS में chapter number first reproduction in organism part two, ठीक है। इसमें सबसे पहले मैं अगर पार्ट फर्स्ट का ही आपको एक बार रिवाइज करवाऊं, पार्ट फर्स्ट में ही था हमारा बर्डिंग बर्डिंग की प्रोसेस, ठीक है। बर्डिंग में था एक भाई हमारा एक्सटर्नल बर्डिंग, एक था हमारा इंटरनल बर्डिंग। एक्सटर्नल बर्डिंग में था हमारा स्पॉन्ज, ठीक है my dear. External budding में था हमारा एक तरह से स्पॉन्ज, ठीक है। एक्सटर्नल बर्डिंग में जो स्पॉन्ज था, स्पॉन्ज में क्या हो रहा था, सिंपली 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 कुछ भी नहीं हो रहा था भाई। जो स्पॉन्ज है, स्पॉन्ज में सिर्फ और ये आप देख सकते हैं कि फर्स्टली जो है इसमें ऐसा स्ट्रक्चर है, बट नेक्स्ट में क्या क्या है कि ये जो एक तरफ से इकट्ठा हो रहा है, इकट्ठा होकर उसमें से जो ये पार्ट है है ना, लाइक अ बड, ये पार्ट एक तरह से बड का काम करता है, ये वाला पार्ट है जो एक तरह से बड का काम करता है, और इससे क्या हो रहा है कि सारा का सारा नेक्स्ट प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। इस बड से ही हमारी पूरी बॉडी बन रही है, ठीक है। ये सिंपली क्या है, एक्सटर्नल बडिंग, जो कि एग्जाम्पल है स्पॉन्ज, इसका एग्जाम्पल है my dear sponge. अच्छे से याद रखें क्या है एग्जाम्पल, स्पॉन्ज, ठीक है। अगर नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, हमारा है इंटरनल इंटर्न इंटर्न सॉरी ये है हमारा एक्सटर्नल, ये थोड़ा सा उलट हो गया, ये है हमारा एक्सटर्नल, ये है हमारा एक्सटर्नल, ठीक है, और ये है हमारा इंटरनल, इंटरनल, ठीक है। आ, मैं सही भी कर दूं इसे। सो, आप समझ सकते हैं कि <clears throat> जो ये है ये सारी प्रोसेस होती है इंटरनल में, क्योंकि दिखने से ही लग रहा है कि ये सारी प्रोसेस अंदर हो रही है। किसी भी ऑर्गेनिज्म के जब अंदर कोई कार्य हो वो होता है इंटरनल, और जब बाहर कोई कार्य हो वो होता है एक्सटर्नल। सो सिंपली आप देख सकते हैं कि जो हाइड्रा है, हाइड्रा के बाहर की स्ट्रक्चर, कोई बाहर स्ट्रक्चर बन रही है, हाइड्रा है ना, सो हाइड्रा के बाहर स्ट्रक्चर बन रही है और इसके बाहर स्ट्रक्चर, ये वाले स्ट्रक्चर से ही होल बॉडी प्रोसेस बन रही है, हो रही है। सो ये सिंपली क्या है हमारा, एक तरह से हाइड्रा है। और इसके अलावा एक और भी स्पीशीज होती है लाइक ईस्ट, एक और एग्जाम्पल है इसकी ईस्ट, अगर आपने याद रखनी हो रख सकते हो, अदरवाइज आप दो एग्जाम्पल आपने अच्छे से याद करनी है। एक हो स्पॉन्ज जो कि इंटरनल है, हाइड्रा है एक्सटर्नल। ये था हमारा प्रीवियस क्लास का, ये है हमने मैंने पिछली क्लास में भी आपको ये एक्सप्लेन करवा दिया था, बट एक बार फिर से मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। और उसके बाद हमारा अब शुरू हो रहा है स्पोरुलेशन प्रोसेस। स्पोरुलेशन का मतलब क्या होता है कि स्पोर्स बनना, स्पोर्स फॉर्मेशन। ये जो स्पोरुलेशन की प्रोसेस है, ये सारी होल प्रोसेस जो ये स्पोरुलेशन की प्रोसेस है, ये आगे डिवाइड है बहुत से पार्ट्स में, ठीक है। ये बहुत से पार्ट्स में कौन कौन सी चीजों में डिवाइड है, एक तो है जी हमारा जूस्पोर, ठीक है, एक है हमारा कोनिडिया स्पोर, इसे कोनिडिया भी कह सकते हैं, एक है हमारा क्लोमाइडोस्पोर, ठीक है, एक है हमारा ओइडिया, ठीक है, ओइडिया, ठीक है जी, सो ओइडिया, ठीक है। सो ये टाइप्स हैं। और उसके अलावा है हमारा स्पायरो, इसके अलावा एक हमारी और टाइप है, एक और एग्जांपल है, that's name is sporangiospore, ठीक है my dear. ये क्या है हमारी स्पोरेंजियोस्पोर। सो स्पोरेंजियोस्पोर ये सारी हमारी तीन से चार तरह की ये टाइप्स हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ये जो जूस्पोर है, है ना, ये जो जूस्पोर है, इसमें क्या होता है कि जो छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं उससे होल बॉडी बनती है, ठीक है। आप मैं आपको एक्सप्लेन करूं यहाँ पर अच्छे से कि देखो ये जूस्पोर्स है, इसमें जो ये वाले छोटे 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 कलर के हैं ना, ये है ना, ये क्या है भाई, हमारे स्पोर्स की तरह काम कर रहे हैं, ठीक है। इसमें सिंपली क्या होता है, ये ये जो छोटे छोटे गोल गोल है ना, ऐसे जो स्ट्रक्चर है, ये एक तरह से स्पोर्स हैं, इस ये स्पोर्स हैं और इसकी वजह से आगे जो और और नया जूस्पोर बनता है, एक तरह से ये प्रोसेस है, ठीक है। और इसकी एग्जाम्पल भी हमें बताई होगी, आ, मैं आपको नेक्स्ट पेज में बताऊंगा, बट आप अभी समझे कि इसमें क्या होता है कि सिंपल ये छोटे छोटे स्पोर्स होते हैं और उससे हमारी सारी बॉडी बनती है। और ये भी आप देख सकते हैं कोनिडिया, ठीक है, पूरी पूरे नाम इसका ओ होल नाम क्या है, कोनिडिया स्पोर, बट एक कोनिडिया इसका मतलब कि एक अगर एक नीचे गिर गया है ना, सो वो क्या कहेगा, सिर्फ एक को कहेंगे कोनिडिया, बहुत सारों को कहेंगे कोनिडिया स्पोर्स, ठीक है। सो ये है हमारा कोनिडिया। इसके अलावा और भी जो तीन मैंने आ, उनकी जो डायग्राम नहीं बनाई है क्योंकि सभी में सेम है, ठीक है, आ, सभी में होल छोटे छोटे ये जो कोनिडिया है या फिर स्पोर्स हैं, ये सारे छोटे छोटे हैं ना, उसी से हमारी होल बॉडी बनती है, ठीक है। सो ये है सिंपली हमारे एक एग्जाम्पल्स, ठीक है। उसके बाद हम मैं इन सारों की एग्जाम्पल बताऊं तो एग्जाम्पल में मैं सबसे पहले बात करूं जूस्पोर की, ठीक है, जूस्पोर। सो ये जो जूस्पोर है, ठीक है, इसकी एग्जाम्पल क्या है, यूलोथ्रिक्स एंड क्लोमाइडोमोनास, ठीक है, ये this the example of zoospore. उसके अलावा अगर मैं बात करूं कि ये मोटाइल है, मोटाइल का मतलब आप समझते हो, आपने पहले बहुत बार सुना होगा मोटाइल, अगर नहीं समझते तो मैं बता दूं, मोटाइल का मतलब होता है मूवमेंट करना, मोटाइल मतलब कि मूवमेंट होना। और मूवमेंट किससे होती है, मूवमेंट होती है फ्लैजिला से। और फ्लैजिला कौन होता है, फ्लैजिला अगर मैं बात करूं, ये था मैंने आपको बताया नहीं यहाँ पर, ये देखो ये है फ्लैजिला। फ्लैजिला ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ये ये जो है ना, ये एक तरह से हेयरली लाइक स्ट्रक्चर है ना, ये फ्लैजिला, ये फ्लैजिला क्या हेल्प करता है, ये मूवमेंट में हेल्प करता है, ठीक है। और जिसके पास फ्लैजिला होता है वो मूवमेंट पक्का करता ही करता है, ठीक है। Ulothrix and Chlamydomonas is a zoospore. आप इससे एग्जांपल क्लियर हो गई होगी, ये दोनों क्या है, मोटाइल हैं, ये मूवमेंट करते हैं और ये जूस्पोर के एग्जांपल है। उसके बाद आता है हमारा conidia. Conidia means Penicillium is the example of conidia and this is a non motile, ये मूव नहीं कर सकते। देखो यहाँ पर देखो आपको कहीं फ्लैजिला दिख रहा है, नहीं दिख रहा ना इस एग्जाम्पल में, इस होल एग्जाम्पल में आपको फ्लैजिला नहीं दिखेगा। क्यों नहीं दिखेगा? क्योंकि है ही नहीं और ये मूवमेंट भी नहीं कर सकते, ठीक है। ये ये कोनिडिया जो है ये मूवमेंट नहीं कर सकते, ठीक है my dear. उसके बाद हमारा है conidia is penicillin, Penicillium is example of conidia और ये नॉन मोटाइल है। उसके बाद ओइडिया, ओइडिया एग्रीकस इसकी एग्जाम्पल है और ये भी नॉन मोटाइल है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा सुप्रेंजियोस्पोर। सुप्रेंजियोस्पोर की एग्जांपल है Rhizopus and Mucor and this is also non motile, ठीक है my dear. सो इससे आप देख सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ हमारा जो जूस्पोर है वही ही मोटाइल है और बाकी सारे तीनों के तीनों नॉन मोटाइल है। बट एक मुझे दिक्कत आ रही थी ओइडिया में, ओइडिया में लगभग नहीं बताया कि ये नॉन मोटाइल है, बट जब एग्जाम्पल को मैंने देखा उसके उसके स्ट्रक्चर को देखा तो ये सिंपल था, उसमें फ्लैजिला नहीं थे। सो अगर आपको कई बार चूज करने के लिए कहा जाए, आपको स्पोर्स दे दिए जाए, है ना, उसमें आपको बता दिया जाए कि तीन में तो ऐसे छोटे छोटे फ्लैजिला हो और एक में फ्लैजिला ना हो, और क्वेश्चन में पूछ लिया जाए कि इसमें से कौन नॉन मोटाइल है, तो आपने सिंपली बता देना कि जिसमें फ्लैजिला ना हो आपने उस पर टिक लगा देना और कह देना कि वो क्या है, नॉन मोटाइल है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है, बोर्ड्स में बनेंगे। ओके, सो उसके बाद है फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है कि किसी भी बॉडी के एक छोटे से फ्रेगमेंट से, एक छोटे से पार्ट से एक होल बॉडी क्रिएट हो जाए, ठीक है। कैसे? ये हमारी देखो ये बॉडी है कोई, इसमें हमने एक छोटा सा पार्ट उठाया, छोटे से पार्ट्स ये रहा, फिर हमारा ये छोटा पार्ट, इस छोटे पार्ट से हमने की क्या की, सारी बॉडी को ग्रो किया, फुल बॉडी बनी, ठीक है। By one part, by one fragment, okay, by one part और by one fragment make a full body, सारी बॉडी बना दे कोई एक फ्रेगमेंट ही, वो क्या है हमारा फ्रेगमेंटेशन। और Spirogyra is example of fragmentation. और ये जो स्पाइरोगायरा है ना, ये लोअर पार्ट प्लांट्स में होती है, ठीक है, ये कहाँ होती है, लोअर प्लांट्स में। ओके my dear, ये सिंपल था हमारा एग्जाम्पल ऑफ फ्रेगमेंटेशन। नेक्स्ट है हमारा vegetative propagation. So my dear, एक चीज और मैं कहूँगा आपको कि पिछली वीडियो में मैंने ऐसे नोट्स नहीं बनाए थे, है ना, बनाए तो देखो अब भी मैंने अपने हाथ से ही है ये सारे, है ना, बट मैं पिछली क्लास में आपको साथ साथ बनाकर चल रहा था, बट उसमें बहुत टाइम लग गया था हमें, ठीक है। सो इसलिए मैंने आज की वीडियो में बहुत से जो नोट्स है ना खुद पहले ही प्रिपेयर कर रहे हैं रखे हैं। सो that's why मैं आपको इसी से सिंपल सीधा पढ़ा रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके साथ लिखूं और फिर आपको पढ़ाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, तो मैं वैसे भी पढ़ा लूंगा। बट अगर आपको चाहिए कि ऐसे नोट्स पहले ही बने हों, सो आप जैसे कहें मैं वैसे पढ़ा दूंगा, ठीक है। सो बट आप अच्छे से पढ़ें, मेरा मकसद सिर्फ आपको अच्छे से पढ़ाना है। आप जैसे कहोगे मैं आपको वैसे ही पढ़ाने में आपका साथ दूंगा, ठीक है। सो नेक्स्ट है हमारा vegetative propagation. So vegetative propagation में क्या है हमारा X Y Z part make whole body. इसमें क्या होता है my dear, vegetative propagation में क्या होता है कि हमारी कोई प्लांट है उसका कोई भी like X Y Z part, X Y Z part में कौन से पार्ट्स आ जाते हैं, like root, stem and leaf, ठीक है। इन तीनों पार्टों से, है ना, इन तीन पार्ट्स से क्या होता है कि हमारी होल बॉडी क्रिएट हो जाना, ठीक है। हमारी लाइक कोई भी ऐसा अगर प्लांट है उसका कोई रूट गिर गया, रूट से क्या होगा, फुल बॉडी बना बन जाएगी और बारिश आएगी जैसे वगैरह होल प्रोसेस है ना। सो उससे क्या होगा कि एक्स वाई जेड पार्ट से क्या होगा कि पूरी बॉडी बन जाएगी, ठीक है। ये क्या है हमारा वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। सो ये वेजिटेटिव प्रोपेगेशन थोड़ा सा टिपिकल था, थोड़ा सा बड़ा था, टिपिकल नहीं था, थोड़ा सा बड़ा, ठीक है। इसमें क्या है कि इसमें है सबसे पहले अगर मैं बात करूँ स्टेम में, ठीक है, स्टेम में जो एग्जाम्पल्स आती हैं, स्टेम की एक टाइप है, स्टेम में कौन कौन सी टाइप है, underground stem, first one is underground stem, second is sub aerial, then aerial, then bulbil, ठीक है। This is the example of vegetative propagation. So first is underground. तो अब हम एक्सप्लेन करेंगे अंडरग्राउंड स्टेम को, ठीक है। अंडरग्राउंड स्टेम में क्या होता है, अंडरग्राउंड स्टेम में कुछ भी नहीं है, सिंपल तीन टाइप्स हैं, इसकी एग्जांपल्स है like tuber, rhizomes and bulb. Tuber, rhizomes and bulb, ठीक है। इसमें क्या होता है, ट्यूबर में क्या होता है कि इसमें एग्जांपल आती है, ट्यूबर में एग्जांपल आती है पोटैटो की, यानी कि आलू, और राइजोम में एग्जांपल आती है जिंगर की, ओ सॉरी जिंजर की, ठीक है, जिंजर, ठीक है। And then third one is bulb में एग्जांपल आती है हमारी garlic and onion. Garlic and onion means अपना प्याज और लहसुन, और जिंजर मीन्स अदरक, ठीक है। This is the example of underground stem. इसमें क्या होता है कि अगर मैं आपको स्ट्रक्चर में एक्सप्लेन करूं कि जो ये पोटैटो है, पोटैटो में एक इसका बर्ड होगा, ये bud make a whole body. ये जो आईज होती है ना, आपने बहुत से पोटैटोज में देखा होगा कि ऊपर उसके ऐसे छोटे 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 स्ट्रक्चर होते हैं। सो, वो क्या है, वो एक तरह से उसकी बड है, उससे सारी होल बॉडी क्रिएट हो रही है। और उसके बाद ये हमारा राइजोम्स, जिंजर, जिंजर में ऐसे ऐसे एक बड होती है और इस बड से सारी बॉडी बन जाती है, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट आता है बल्ब। बल्ब में भी कुछ ऐसा स्ट्रक्चर ही होता है, उससे भी बड से मतलब कि स्ट्रक्चर बनती है, बट ये आता नहीं है, बोर्ड्स में भी नहीं आता है, क्योंकि देखो ये तो डायग्राम्स है, अदरक लहसुन की डायग्राम थोड़ी ना आएगी आपके बोर्ड्स में, है ना, ये कहीं पर भी, ठीक है। बट आपने क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ अंडरग्राउंड स्टेम की जो टाइप है और टाइप में जो एग्जाम्पल्स हैं उनको अच्छे से याद रखना है। अंडरग्राउंड स्टेम में जो टाइप है हमारी tuber, rhizome and bulb. Tuber में पोटैटो, राइजोम में जिंजर एंड बल्ब में garlic and onion. This is example of underground stem, ठीक है। सो ये था एक तरह से हमारा होल, ठीक है। एक बार मैं आपको सारा का सारा फिर से रिवाइज करवाऊं, ठीक है। आ, अब तक हमने क्या किया, अब तक हम सबसे पहले तो हमने प्रीवियस क्लास का वो एक्सप्लेन किया, उसके बाद हमने क्या किया, स्पोरुलेशन की प्रोसेस को लेकर आए। स्पोरुलेशन की प्रोसेस में हमने zoospore, conidia, chlamydospore, oidia and spiro स्पोरेंजियोस्पोर, ये सारी चीजें हमने देखी। उसमें हमने देखा कि कौन सा आ, उसका स्ट्रक्चर था, डायग्राम्स देखी, डायग्राम्स में के बाद हमने उसके बाद zoospore, conidia, oidia and sporangiospore की एग्जांपल्स देखी और उसमें ये भी बताया कि कौन से मोटाइल है, नॉन मोटाइल है। हमने फ्लैजिला का मतलब भी समझा, फ्रेगमेंटेशन को अच्छे से समझा, फ्रेगमेंटेशन में क्या होता है, एक छोटी सी पार्ट से हमारी होल बॉडी बन जाती है। उसके बाद हमने वेजिटेटिव प्रोपेगेशन को समझा, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में एक्स वाई जेड पार्ट में से आ, आ, कोई भी पार्ट अगर कोई गिरता है या कुछ भी इनमें से सारी होल प्रोसेस से आ, मतलब कि कोई पार्ट गिरने से या कोई पार्ट से एक्स वाई जेड पार्ट से होल बॉडी क्रिएट हो जाती है, फुल बॉडी क्रिएट हो जाती है। सबसे पहले हमने देखा स्टेम में, स्टेम में हमने पार्ट्स देखे, underground stem, sub aerial, aerial, bulbil, ठीक है। और उसमें से हमने सबसे पहले हमने अब देखा कि अंडरग्राउंड स्टेम को समझा। अंडरग्राउंड स्टेम में हमने पार्ट्स समझे, इसके टाइप्स समझे। अंडरग्राउंड स्टेम में हमने tuber, rhizome and bulb, tuber में पोटैटो, राइजोम में जिंजर, बल्ब में गार्लिक एंड ओनियन, ठीक है। इसके अलावा हमने दोनों की आ, मतलब कि स्ट्रक्चर को भी समझ लिया है, बता भी दिया है कि कैसे होता है, ठीक है। ये था हमारा एक तरह से सिर्फ और सिर्फ वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में स्टेम में स्टेम में जो चार एग्जाम्पल्स थी उसमें से एक एग्जाम्पल को समझाया अभी हमने। उसके बाद हम <clears throat> अभी तो हमने अंडरग्राउंड स्टेम को समझा, बट नेक्स्ट हम बात करते हैं अब सब एरियल स्टेम के बारे में। सो <clears throat> so, बाकी जो नोट्स है मैं आपको साथ साथ में प्रिपेयर करता जाऊंगा और साथ साथ आपने भी बनाते जाना है, ठीक है my dear. So next अगर मैं बात करूं हमारी आ, हमारा sub aerial stem. So sub sub aerial stem में क्या होगा? सो नेक्स्ट मैं बात करूं sub aerial stem, sub aerial stem. So sub aerial stem में क्या होगा कि इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप होती हैं। सब एरियल स्टेम की भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होती हैं। इसमें से डिफरेंट डिफरेंट टाइप में हमने इनके एग्जांपल्स भी करनी है और टाइप्स भी करनी है, लाइक, ठीक है। सो, इसमें क्या होता है कि एक है एग्जांपल ऑफसेट, ठीक है, एक है एग्जांपल हमारी ऑफसेट, एक है हमारी stolon, stolon, and then third one is third is example is runner, ठीक है, रूनर। तो अब अब, अब मैं इन तीनों को एक्सप्लेन करूं। हमने सबसे पहले क्या किया, अंडरग्राउंड स्टेम को समझा। अब हम कर रहे हैं सब एरियल स्टेम। अंडरग्राउंड का मतलब समझ रहे हो आप, किसी भी मतलब कि हमारी धरती के नीचे अंडरग्राउंड है ना। सब एरियल का मतलब हमारी धरती के सरफेस पे, ठीक है, हमारी सरफेस पे, हमारी जो अर्थ है उसकी सरफेस पे, जमीन की सरफेस पे, उन चीजों को अब समझेंगे हम। वो स्टेम जो थी वो थी अंडरग्राउंड स्टेम, हमारी धरती के नीचे थी। अब हम आ गए धरती पर आ गए हैं, हम धरती के ऊपर नहीं गए, अब हम धरती के धरती पर आ गए हैं। सो इस धरती पर आए हैं तो मीन सब एरियल स्टेम, ठीक है। सो सब एरियल स्टेम में जो टाइप्स हैं like offset, stolon and runner. So offset में क्या है, ऑफसेट में जो एग्जांपल है लाइक वाटर हाइसिंथ, ठीक है, इसके एग्जांपल है, एग्जांपल की बात करूं वाटर हाइसिंथ, water hyacinth. तो ये water hyacinth is the example of offset, ठीक है my dear. उसके अलावा नेक्स्ट अगर मैं बात करूं स्टोलन, स्टोलन में क्या होता है कि स्टोलन में क्या होता है, स्टोलन में भी एग्जांपल की अगर मैं बात करूं, स्टोलन में एग्जांपल आएगी हमारी क्राइसेंथेमम की। स्टोलन में एग्जांपल आएगी क्राइसेंथेमम की और रूनर में एग्जांपल आएगी ग्रास की। तो इन तीनों को एग्जांपल को मैं इकट्ठा लिखूं सबसे पहले तो, ठीक है। फर्स्ट एग्जांपल है हमारी ऑफसेट की, ऑफसेट की एग्जांपल आएगी हमारी वाटर हाइसिंथ, वाटर हाइसिंथ, ठीक है। Water hyacinth is example of offset and second one is, second है हमारी stolon, that it's chrysanthemum, chrysanthemum and then third one is my dear runner. Runner में क्या आती है हमारी ग्रास। तो ग्रास है, कैसे है ये स्ट्रक्चर, है ना। अगर मैं आपको एक स्ट्रक्चर लेकर चलूं, आपको समझाऊं कि जो देखो जो हमारी ग्रास है ना, रूनर का मतलब क्या होता है कि हमने बात की अभी सरफेस पे, ये जो ग्रास है ना, ये लाइक ग्रास ऐसे उग रही है, है ना। तो इसमें क्या होता है कि जो ग्रास है ये रूनर की तरह भाग रही है, ऐसे ये जुड़ी हुई है, ठीक है, ऐसे ग्रो हो रही है सरफेस पर ही, ऐसे सरफेस पर ही बन रही है, ठीक है my dear. तो सरफेस पर एक तरह से सरफेस पर ही बनना, है ना, धरती के ऊपर ही नहीं, धरती पर ही बनना, ऐसे, है ना, एरियली, सब एरियली। सो एक तरह से इसको क्या कहेंगे हम, रूनर कहेंगे, इसको क्या कहेंगे हम, सब एरियल कहेंगे, ठीक है। ये सरफेस पर बन रहा है धरती के, <clears throat> तो इसे क्या कहेंगे हम, सब एरियल, और इसकी एग्जाम्पल आपने याद रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, ये हमारा <clears throat> खत्म हो गया है। उसके अलावा नेक्स्ट अगर मैं बात करूं एरियल की, तो एरियल में कौन सी चीजें आ जाती हैं। एरियल में सबसे पहले मैं आपको बताऊं, एरियल में आ जाता है हमारा शुगर केन, ठीक है my dear, aerial, aerial stem. So aerial stem में क्या आ जाता है हमारा, एग्जाम्पल में आ जाता है हमारा शुगर केन। क्या आ जाता है my dear, sugar cane. Sugar cane का मतलब समझ रहे हैं आप, शुगर केन में आ, का मतलब होता है हमारा गन्ना, ठीक है। शुगर केन, इसमें अगर मैं आपको स्ट्रक्चर बताऊं कि इसमें कैसे नेक्स्ट प्रोडक्शन होती है, लाइक अगर ये एक तरह के गन्ना है, ठीक है, ठीक है, सो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर है उसका, और उसकी साइड में और कुछ ऐसी स्ट्रक्चर है, और उसकी साइड में एक बड लगेगा, इसकी साइड में ऐसा कुछ बड है, ठीक है, ये ऐसा बड है। सो इस बड से, इस बड से क्या होता है कि हमारी होल बॉडी क्रिएट हो जाती है, और ये क्या है, सब एरियली है, सॉरी ये क्या है, एरियली है, ठीक है। वो क्या थी, सब एरियल थी, ये क्या है, एरियली, ठीक है। ये क्या है हमारा एक तरफ से sugar cane is example of aerial, ठीक है। सो ये क्या है, एक तरह से एग्जाम्पल है शुगर केन, ठीक है। इस बड से हमारी होल बॉडी क्रिएट होगी, इस बड से हमारी क्या होगा, whole body, full body create होगी।
ठीक है जी। सो ये है हमारा एरियल। एरियल के बाद नेक्स्ट आ जाता है हमारा बल्बिल। सो इससे हमारा क्या होगा कि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन की टाइप्स खत्म हो जाएंगी, ठीक है। देखो अगर आप कोई और बुक देखोगे ना उसमें से उसमें आपको बहुत ज़्यादा दिया होगा, है ना। अगर आप चाहते हो कि बहुत ज़्यादा पढ़ना है तो पढ़ सकते हो, क्योंकि नॉलेज तो जितनी गेन करो उतनी कम है, बट है ना, बट ज़रूरी है कि हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ों को ज़्यादा अच्छे से करें ताकि हम अच्छा स्कोर कर पाएँ, है ना। सो नेक्स्ट है हमारा बल्बिल। बल्बिल में क्या आ जाता है हमारा agave is example of bulbil, agave, ठीक है। इसमें क्या आता है बल्बिल में, बल्बिल में क्या होता है कि एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है कुछ, ठीक है, ऐसा प्लांट है, ठीक है, ये प्लांट है। इस प्लांट में क्या होगा, कुछ ऐसा बड सा होगा, ऐसा बड सा, ये क्या है, ये फ्लैशी बड है, फ्लैशी बड, एंड इस बड से क्या होगा, होल बॉडी क्रिएट होगी। ये बड अगर देखो, ये बड है एक तरह से, है ना, अगर मैं आपको दिखाऊं, ये बड अगर नीचे गिर गया, ठीक है, ये बड क्या हो गया, नीचे गिर गया। सो इस बड से क्या होगा, होल बॉडी क्रिएट हो जाएगी। क्या हो जाएगा, होल बॉडी क्रिएट हो जाएगी, ठीक है, होल बॉडी क्रिएट हो जाएगी। सो ये क्या बन जाएगा, एक तरह से बड है, बड क्या कर रहा है, एक तरह से रिप्रोडक्शन कर रहा है asexually. So this is the example of vegetative propagation. वही हम बात कर रहे हैं ना कि वो किसी भी प्लांट का एक्स वाई जेड पार्ट गिरे और उस एक्स वाई जेड पार्ट से एक होल बॉडी क्रिएट हो, यही तो है वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। सो वही हो रहा है आ, हमारी एरियल में, सब एरियल में, बल्बिल में और हमारी अंडरग्राउंड स्टेम में, सभी में तो एक चीज हो रही है, उसी का पार्ट गिर रहा है और उसी से एक नया पार्ट बन रहा है। That is the vegetative propagation, ठीक है। और ये क्या है हमारी naturally, they all are naturally vegetative propagation. उसके बाद नेक्स्ट अगर मैंने आ, मैंने शुरू में वेजिटेटिव प्रोपेगेशन शुरू करवाई थी, उसमें था हमारा स्टेम, लीफ एंड रूट। हमने क्या कर लिया, अब हमने स्टेम कंप्लीट कर रही है, अब हम आ रहे हैं अपनी रूट पर, ठीक है। अब हम कहाँ पर आ रहे हैं, अपनी रूट पर। नेक्स्ट अगर मैं आपको शुरू करवाऊं रूट, ठीक है। सो रूट का स्ट्रक्चर कुछ खास नहीं है, रूट में कोई ऐसा कुछ नहीं बनता सिंपली, है ना, ठीक है। Root rarely have a bud, उसमें सिंपली ज्यादा बड नहीं होते, ठीक है, रेयरली ही बनते हैं, कुछ ज्यादा नहीं बनते। सो इसका स्ट्रक्चर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सो नेक्स्ट अगर मैं चलूँ, आप लिख सकते हैं यहाँ पर root rarely have a bud, ठीक है, have a bud. So rarely have a bud, इसमें ऐसा कोई बड से हमने देखो सारी प्रोसेस की ना, उस बड से नया बॉडी क्रिएट हो रहा था। इसमें क्या हो रहा है कि रूट में बड ही नहीं है, कम होती है बहुत ज्यादा। सो अगर होंगी तो बड से क्या होल बॉडी क्रिएट हो जाएगी, अगर नहीं तो हमने आर्टिफिशियल मेथड्स होते हैं वेजिटेटिव प्रोपेगेशन के, वो अलग चीज हो गई, ठीक है। सो उसकी तरफ आ, मदद से हम क्या करते हैं, नेक्स्ट काम होता है, ठीक है। बट ये था ना नेचुरल मेथड। उसके अलावा नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ लीफ की, ठीक है, लीफ में क्या होता है, लीफ लीव्स में क्या होगा कि अगर देखो एक कहीं ये ऐसी कुछ लीफ है, ठीक है, समझो ये कुछ ऐसी लीफ है, ठीक है। ये कुछ ऐसी लीफ है में कुछ ऐसा ऐसे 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 छोटे छोटे कुछ बने हुए हैं बड से। इससे क्या होगा, ये एक तरह का बड है, ये बड क्या करेगा, whole body full body create करेगा, फुल बॉडी क्रिएट करेगा, ठीक है my dear. सो ये क्या है, सिंपली लीफ है, लीफ में बड है, बड में फुल बॉडी क्रिएट, मतलब कि एक छोटा सा बड फुल बॉडी को क्रिएट कर रहा है। सो हमारी ये वेजिटेटिव प्रोपेगेशन की प्रोसेस यहीं पर खत्म होती है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा शुरू होता है सेक्सुअल REPRODUCTION. मैंने कहा था कि मैं आपको सेक्सुअल REPRODUCTION भी एक्सप्लेन कराऊंगा इस वीडियो में, ठीक है। सो सेक्सुअल REPRODUCTION का आप मतलब समझ रहे होंगे। सेक्सुअल REPRODUCTION का मतलब क्या होता है कि एक जिसमें गैमेट फ्यूज होते हैं। पिछली प्रोसेस में सारी ASEXUAL REPRODUCTION थी, किसी में भी गैमेट फ्यूज नहीं हो रहा था, सिर्फ एक से ही आगे नेक्स्ट नेक्स्ट बन रहा है ना, कोई गिर कर बन रहा है, कोई कैसे बन रहा है। सो सिंपली उसमें कोई ऐसा नहीं है कि उसमें गैमेट फ्यूज होंगे। इसमें sexually means male and female to make a child, है ना। एन गैमेट हमारा मेल से आएगा, एन गैमेट हमारा फीमेल से आएगा, एन एन टू मेक, ये क्या है, हैप्लॉइड है, N N to make a diploid, diploid से हमारा जो चाइल्ड बनेगा, ठीक है। ये उसमें क्या होता है, ये क्या होता है, sexual reproduction. So sexual reproduction की अगर मैं बात करूं, सेक्सुअल REPRODUCTION की अगर मैं बात करूं, सेक्सुअल REPRODUCTION में आता है हमारा ह्यूमन आता है, वैसे तो ह्यूमन एंड एनिमल्स बहुत आते हैं, एनिमल्स आते हैं, ठीक है। एक तरह से एनिमेलिया जो हमारी स्पीशीज है वो सारी क्या आती है, हमारी सेक्सुअल REPRODUCTION में आती है। इसमें क्या होता है कि गैमेट गैमेट फ्यूज होते हैं, गैमेट फ्यूज होते हैं, फ्यूजन ऑफ गैमेट होती है, ठीक है, गैमेट फ्यूज होते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, दो पेरेंट होते हैं इसमें, एक पेरेंट की बात नहीं होती, दो पेरेंट होते हैं, टू पेरेंट होते हैं, ठीक है, टू पेरेंट होते हैं और सेक्सुअल REPRODUCTION होती है। तो, तो बेसिकली अगर दो पेरेंट होंगे तो सेक्सुअल REPRODUCTION ही होगी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं कि जो सेक्सुअल REPRODUCTION है, फ्यूजन ऑफ गैमेट हो, इसमें होती है, सो इसको करने से पहले अगर मैं इसमें कुछ स्टेजेस होती हैं ना, इसमें कुछ स्टेजेस होंगी जो होगी लाइक जुवेनाइल स्टेज, है ना, रिप्रोडक्टिव एंड मैच्योर, ठीक है। सो इसमें सिंपल मैं आपको सिर्फ आज यही तीनों टर्म को करवाऊंगा, उसके बाद नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अगली प्रोसेस को एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो हमारी लास्ट वीडियो होगी और इस तीन वीडियो में हमने फुल चैप्टर को कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। सो अगर मैं आपको सेक्सुअल REPRODUCTION को एक्सप्लेन करूं तो सेक्सुअल REPRODUCTION में सेक्सुअल REPRODUCTION में सेक्सुअल REPRODUCTION में लाइक एक थ्री फेजेस से हैं। इसमें सबसे पहला है हमारा जुवेनाइल, जुवेनाइल, उसके बाद है हमारा मैच्योर, मैच्योर के बाद है हमारा third one is रिप्रोडक्टिव, ठीक है। ये क्या है हमारा रिप्रोडक्टिव, ठीक है जी। तो ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फर्स्ट है, ठीक है। फर्स्ट हमारा जुवेनाइल, उसके बाद रिप्रोडक्टिव, then mature. इसमें क्या होता है सिंपली, अगर मैं सिंपल आपको समझाने की कोशिश करूं कि जो रिप्रोडक्टिव फेज है, रिप्रोडक्टिव में आते हैं प्लांट्स और एनिमल। प्लांट्स में आएगा पोलिकार्पी, एनिमल्स अलग केस हो गया, ठीक है। उसके बाद हमारा जो जुवेनाइल है, इसको हम और भी कह सकते हैं कि इसको हम कह सकते हैं हमारा वेजिटेटिव, वेजिटेटिव। सिंपली इसको, इसमें क्या होगा, मैं ये सारी होल प्रोसेस आपको नेक्स्ट क्लास में भी एक्सप्लेन करूंगा। इसमें क्या है कि इसमें आएगा मोनोकार्पी, जो कि हमारा जो रिप्रोडक्टिव में था, रिप्रोडक्टिव में था हमारा प्लांट्स में पोलिकार्पी, इसमें क्या है हमारा वेजिटेटिव में मोनोकार्पी, ठीक है। मोनोकार्पी में कौन कौन सी आएंगी, लाइक वीट, मेज, ये सारी हमारी जो क्या है मोनोकार्पी। मोनोकार्पी का और पोलिकार्पी का मतलब समझ रहे हैं आप? पोलिकार्पी का मतलब मोनो का मतलब एक, पोली का मतलब बहुत सारे, ठीक है। तो जो हमारा मोनोकार्पिक है जो सिर्फ एक बार ही प्रोड्यूस होगा, ठीक है, लाइक वीट, मेज, राइस, है ना, सम बैम्बू स्पीशीज जो, ठीक है, जो एक बार ही। और उसके बाद पोलिकार्पी जो सीजनली, सीजनली है ना, लाइक सीजनली एक मैंगो, जैक फ्रूट, है ना, हिबिस्कस, लाइक this, ठीक है। सो मैच्योर और उसके बाद मैच्योर मैच्योर सेंसेशन का मतलब आप समझ रहे हो, मैच्योर सेंसेशन का मतलब होता है कि बुढ़ापा। So thank you guys. So आज इस वीडियो में हमने बहुत कुछ देख लिया है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को अच्छे से एक्सप्लेन कर लिया है। सो, आज हमने बहुत कुछ समझ लिया है। सो, अगली वीडियो में जुड़ते हैं एक नए टॉपिक के साथ। अगली वीडियो में थर्ड पार्ट को लेकर आऊँगा, तो तब तक के लिए जुड़े रहें। So thanks for watching. आज हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है। सो नेक्स्ट थर्ड पार्ट लेकर आऊँगा और आपको सारा चैप्टर एक्सप्लेन कर दूंगा और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को भी एक बार फिर मैं वहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूँगा। So okay guys, thanks for watching. जुड़े रहें BIOLOGY FACTS के साथ। So okay guys, thank you.